देखे मैं आज आपको मान्यय प्रधान मंतिर श्री नरेंदर मोधी जी के जो दो कारनामे हैं जिनने देश की विकास के लिए उन्होंने बनाया है बताया है और अगर इमानदारी से कहूं तो लोगों को गुमरा किया है उन दो कारनामों के विशह में आपको बताना चाहता जिने विकास का बहुत बड़ा माध्यम मान्यमोधी जी लेके चल ले है उसमें एक है नोट बंदी और दूसरा है GST तो पहले नोट बंदी के लिए ले लेते हैं नोट बंदी करते समय मान्यमोधी जी ने चार बाते मुखेरूप से बताई कि हम क्यों कर रहे हैं? एक बात उन्होंने बताई कि नोट बंदी से जो काला अधन है, वो काला अधन खतम हो जाएगा, बहार आएगा. नमबर दो, नोट बंदी से आतंकवाद बंध हो जाएगा, आतंकवाद को खतम किया जाएगा क्योंकि उनका मानना ये था कि जो आतंकवादी है वो हमारी ही पैसे का इस्तमाल करते हैं नकली लोटों का इस्तमाल करते हैं और जब नया नोट आ जाएगा तो नकली नोट बना नहीं सकेंगे और इसलिए पैसे की उनकी जरुवत है वो पूरी नहीं हो पाएगी लिहाज जब खत्म हो जाएगा तीसरा जो उन्हों नहीं नोट बंदी के लिए क्या है उन्हों कहा कि जो जाली नोट हैं वो नोट बंदी के कारण खत्म हो जाएगे और देश का विकास होगा अब जरासा इसको सिलसिले बार समझ लेते हैं आपने हमने सब ने देखा कि रातो रात मान्ये नेरेद बोदी जी ने 8 नॉबंबर 2016 को नोट बंदी की घोशना कर दी और नोट बंदी की घोशना के बाद क्या हुआ आप सब को मालूम है उन्होंने 50 दिन का समय लिया लेकिन 50 दिन में लगबग 100 से ज्यादा बार उन्हों नियम बदले कभी 4000 देंगे बदलके फिर 4000 को 2000 किया गया कभी कुछ और कभी कुछ और इसके साथ साथ में जो लंबी लाइने लगी बैंकों के बाहर लगी आपने सब ने देखा, मीडिया ने भी दिखाया कि लगभग तीन सो लोग उन लंबी लाइनों में लगके मर गए है जिसका मरता है उसी को मालूम है दर्द जिसका नहीं मरा, उसे इसकी दुख की पता नहीं है मान्य मोदी जी को उसके दुख की पता नहीं है लोगों के दुखों से उनका कोई लैना देना नहीं है आपने देखा कई तो ऐसे हास से हुए कि परिवार में शादी होने वाली है और जब पता ने देखा कि नोट बंदी हो गई, नोट बदन नहीं सकते कैसे हो और बहुत कम समय रहे गया शादी में तो नतीजा यह हुआ कि हाट अठक हो गया और मर गया कुछ ऐसे भी हास से हुए कि खुद बेटीयों ने, जिनकी शादी होने वाली थी उन्होंने ही आत्मत्या कर लिए लाइन में खड़े-खड़े लोग मर गये है लेकिन मान्य मोदी जी को उनकी कोई चिंता नहीं सरकार को, भाजपा सरकार को उनकी कोई चिंता नहीं जो मर गया सो मर गया लेकिन जिनके घर उजड़ गये उनके दर्द को कोई दूसरा नहीं जान सकता अगर हम इंसानियत के नाते उनकी जगे अपने आपको रखके देखें तो हमें उनका दर्द महसूस होगा कि कितना कुछ उन परिवारों ने खो दिया अब बात करें आतंकवाद की क्या नोटबंदी के बाद आतंकवाद खतम हुआ आपने देखा तब से लेके अब तक लगातार आतंकवाद बढ़ता चला जा रहा है आतंकवादी गत्विदियां घटनाए लगातार बढ़ती चली जा रही है जो हमारे सैनिक हैं जो आम जनता है हर रोज कहीं न कहीं उनकी मौत हो रही है और आतंकवादियों के दूट साहस अतना बढ़ गया है कि जो हमारे आरमी कैम्पस हैं जो हमारे सीआर पियाफ के कैम्पस हैं, पैरामिलेटि फोर्सिस के कैम्पस हैं उन तक पर घुषके हमला किया जा रहा है तो दिन प्रति दिन आतंकवाद और बढ़ता चला जा रहा है खतम होने की तो बहुत दूर की बात है कम भी नहीं हुआ और जो सैनिक हमारे मर रहे हैं उन सैनिकों के घरों से पूछो, उनके दिलों से पूछो कि क्या उन्होंने खो दिया 56 का सीना लेने वाले मोदी जी बड़े शान से कहते थे कि एक की जगे 10 सिर्काट के लाएं एक भी सिर्काट के लेके आए कुछ भी किया और राद दिन ये वाज उठ रही है कि पाकिस्तान को महतोर जवाब देना चाहिए लेकिन मोदी जी है उनके बर्थडे में तो जाते हैं उनके जनम दिन में तो जाते हैं बीच में से उतर जाते हैं कहीं जाते जाते प्लेन जो है अपना पाकिस्तान की तरफ मोड़ते हैं उनको बधाई देते हैं और वो ही हमारे घर में हमारे देश के जवानों को घुश के मार रहे हैं तो आतंगवाद खतम हुआ, नहीं खतम हुआ इसके अलावा, अगर हम देखें भरेश्टाचार खतम हुआ कालधन बाहर आया न भरेश्टाचार खतम हुआ न कालधन आया अब ही, मैं आप को बताऊँ कल ही मैं नियूस में देख रहा था नियूस पेपर में निकला है बाकादा कि भ्रस्टाचार के मामले में हमारा देश 81 में पायदान पर आ गया है 81 में यहां तक हमारी हालत हो गई है कि हम हर दिन हर साल हम लगातार भ्रस्टाचार के गर्त में और गर्ते चले जा रहे हैं लगातार हमारी ये हालत है भरस्चार की जहां तक काले धन की बात है तो काले धन कौन सा लाने का वाद है किया था मोधी जी ने काले धन ये नहीं जो यहां पे था मोधी जी ने तो बड़े खुल के बात कही थी और मोदी जी के साथ में उनके एक जो दूत थे यह यूं कहूं कि उनके हनुमान थे बाबा राम देब उन्होंने भी खुब खुल के बात करी के काला धन लाएंगे वो विदेशों में जो काला धन है उसी के लिए काते ना कि विदेशों में जो काला धन है वो इतना है कि हर कि इसी देशवाजी हर व्यक्ति के खाते में 15 से 20 लाख रुपे तो यूह ही आ जाएंगे इतना कालाधन है चार साल निकल गए कालाधन आया वो कालाधन यहां तक कि उसके विशे में जो लगबग 630 लोगों के नाम सरकार के पास में सुझेलेंड की सरकार ने दिये थे और सरका यहां वाला तो यहां वाला भी कालाधन क्या आया आपने देखा कि जितने पैसे वापस आये जितना रुप्या बैंकों में वापस आया वो भी सरकार ने जो पहले घोशना की कि लगबग 714 लाख करोड रुपी मार्केट में हैं जिसमें 1500 के नोट हैं और वापिस आगे 15 ल को संशोदित करके सरकार ने का कि नहीं लगबग 715 लाख करोड रुपीय मार्केट में हैं ये भी पता नहीं है अभी कि कितना पैसा था लेकिन हर बार ये सारी चीज़ें बदली और आज तक भी रिजर्ब बैंक में उसकी गिंती चल ले है और ये तो तब है जबकि रिजर ही रहे हैं तो सरकार किस कदर जूट बुल लई है और अपने दूशित इरादे को पूरा करने के लिए किस तरह से जो समवेधानिक संस्ता हैं रिजर्ब बैंक तक का इस्तमाल सरकार ने किया अब आ जाएं जाली नोट तो जाली नोट आपने देखा होगा कि सरकार के नोट मार्केट में थे यह सरकार ही आंकड़े हैं और सरकार ने नए नोट बनाने के लिए कितना खर्चा किया 22,000 करोड तो कौन सा सवद्वाइद का है वो 22,000 करोड जो जनता की गाड़ी कमाई थी खून पसीने की कमाई थी वो 22,000 करोड सिर्फ 400 करोड को मार्केट से बाह का नोट आपने बनाया वो 2000 का नोट मार्केट में आ गया जाली नोट दुनिया ने देखा सब कुछ और उसके बाद लगातार मार्केट में हैं 2000 का नोट 500 के नोट अब तो 500 के नोट की भी बात आ रही है कि वो भी जाली नोट तयार हो गया है तो जब जाली नोट जिसको खतम करने के लिए आपने सारा का सारा ये शरंत रचा वो भी आज मार्केट में है तो कहां से जाली नोट खतम हुआ तो सरकार की जितने भी ये सारी की सारी चीजें थी काला धन हो, आतंक बाद हो, जाली नोट हो, भरस्टा चार हो चारों के चारों मुद्दे, जूंकितियों धरे रह गए, और कहना मैं यही ठीक समझता हूँ, कि वो नोट बंदी इस देश का शायद सबसे बड़ा घुटाला, जो मान्य नरंदर मोदी जी के सरकार ने अपने शार्षिन काल में किया लेकिन उसे नाम दिया जंता की भराई के लिए, और पचास दिन पूरे होने के बाद, अगर आप लोगों की याद होता हो आप जानते हों, इस नोट बंदी के उपर, पचास दिन के बाद में, मान्य नरंदर बोदी जी ने एक शब्द भी नहीं बोला ये उनका ढंग और तरीका है, लूट का तरीका है और जो लूट आज की तारिक में आपके सामने आ रही है तो हर चीज नोट बंदी के रूप में, जो उन्होंने कही, पूरी तरह से फेल रही तो ऐसे हमारे प्रधान मंत्री मान्य नरेंद्र बोदी जी है जरा समल के रहना साथियो केवल एक यही बात नहीं है और भी भहसी बात हैं साथियो इसके साथ साथ मैं अब GST की बात करता हूँ GST को कहा गया है कि GST कई जो टेक्स थे, उनको सब को इखटा करके एक टेक्स कर दिया गया और नारा भी दिया, प्रिचार भी किया बाकादा इसका जो है विज्यापन दिया कि कितने ही टेक्सों को खतम करके एक टेक्स कर दिया गया और एक रास्ट एक टेक्स का नारा दिया गया तो भीया, यह जो बाकी के और tax हैं, इनका क्या हाल है? उस एक tax GST के अलावा और भी तो tax रखते हैं, जो यह petrol पे, diesel जो tax रग रहा है, यह क्या tax नहीं है? और आपने GST के धाइरे में, जो ला रहे हैं आप, तो GST के धाइरे में आपको यह petrol और डिजल, इनको लाने की जरूत तो नहीं है क्या इन्हीं क्यों नहीं लेकर आए आप क्योंकि इनके माद्यम से आप जनता को लोट सकते हैं देश की भोली-भाली जनता का शोशन कर सकते हैं और भ्रस्टाचार आपका पनप सकता है पनपता रहेगा आपका आपकी तेजोरियां भरते रहेंगे और लोग भु ही इसका विरोधी असर पड़ा है और व्यापार लगबग 40% व्यापार खतम हो गया मार्केट में अगर आप जाएं तो व्यापार खतम हुआ तो रोजगार खतम हो गया नोटबंदी और GST इन दोनों ने मिला के लगबग इस देश में 5 करोड लोगों को बेरोजगार कर दिय तो आपने रोजगार देने के लिए देश की भलाई के लिए ये काम किये न ये सारे के सारे आपने सिर्फ दिखावा किया क्योंकि जैसी आप क्या देते हैं और ये सब के सब जनता के लिए अहित कर हानिकर साबित हुए आपने जब ये GST लागू की GST से पहले आपने सारा आकल नहीं किया, आपके पास सरकारी महकमा है सारे आपके पास में एक से एक एक्सपर्ट है, आप टेक्स एक्सपर्ट है, आपके पास में चार्टेड एकाउंट है, सबके साथ बैठ के डिसकर्स करना चाहिए था सरकार को, लेकिन नहीं किया आपके पास technical expert है लेकिन आपने नहीं किया तो जो उसका धाचा चाहिए तो देश की जरूरतों के हिसाब से वो आपने नहीं किया लगबग 4 करोड लोग GST के दाइरे में आते हैं और आपका जो computer है आपका जो technical सारा instrument है उसमें मात्र इतनी है Sweden की आबादी आज की तारिक में 1 करोड भी नहीं है पूरी लगबग 96 lakhs उसकी आबादी है 100% वहाँ पर education है 100% वहाँ पर bank वगरा से सब को लोग जुड़े हुए है digital से पूरे तरह से जुड़े हुए है उस सब के बावजूद भी लगबग 10-15% वहाँ पर cash use होता है और वहाँ पर per capita income जो आप देखते हैं कितनी है पता है आपको वहाँ पर 30 lakh रुपे से ज़ादे per capita income लोगों की है आप उसकी बात करते हैं उधारण देते हैं और यहाँ आपके देश में 40 करोल लोग तो ऐसे हैं जिनको दो वक्त की रोटी नहीं मिलती 3 lakh लोग ऐसे हैं जो हर साल केवल भूख से मर जाते हैं सिख्षा का हाल आपका इतना बुरा है कि दुनिया की 500 जो टॉप की उनिवस्टियां है उनमें आप कहीं नहीं ठेरते कहीं आपका स्थितों नहीं है सिख्षा की आलत इतनी बुरी है सरकारी स्कूलों की सिख्षा जो है उसका आपने भटा बेठा दिया प्राइवेट स्कूल सर्फ उनको पनापने दे रहे हैं और सिख्षा भी ऐसी है कि शहर में कुछ है शहर में भी पब्लिक स्कूल में कुछ सेंटर स्कूल में कुछ गौर्मेंट स्कूल में कुछ कॉर्परेशन की स्कूल में कुछ गाओं में कुछ इस तरह से आपके हैं हाल है तो इस साधार पर आप करेंगे मोदी जी मोदी जी जमीन पर रहके काम करें और लोगों से जूटना बोलके इमानदारी से उनके भले के लिए काम करें तो बहतर होगा तो मैं तो यही कहूंगा कि इस GST ने इस नोट बंदी ने इस देश का बिड़ागर कर दिया और पांच करोड लोगों को रोजगार वहिन कर दिया बेरोजगार कर दिया तो हमें ऐसी योजणा नहीं चाहिए हमें ऐसे वादे नहीं चाहिए हमें नेता वो चाहिए हमें पार्टी वो चाहिए जो इमानदारी से लोगों की भलाई के लिए, उनके रोजगार के लिए, उनकी सिक्षा के लिए, उनकी सुरक्षा के लिए, उनके स्वास्त्र को बहतर बनाने के लिए काम करें अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंजी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूले ताकि सभी लेटिस्ट खबरे पहुंच सकें आपके सबसे पहले